तो आज हम आपको यसी जानकर यदिए अगर आपको इसके लिए कौन सी आटिशकी लेना चाहिएं और कितने इंच्की आटिशकी लेना चाहिए लिए तो आज हम इस के बारे में full जानकाई देंगे लेकिन सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि आपको कितने इंच की आटचकी लेना चाहिए तो आप वीडियो को भूलकुल भी अपना करें, फुल वीडियो बहुच करें, तभी आपको बहुत अच्छी तरह ऐसी जानकारी समझ में आएगी, अगर आप सिंगल फेस आटचकी के साथ बिजनेस सुरू करना चाहते हैं, तो हम आपको फुल जानकाई दें, तो चलिए हम इस वीडियो में जानते हैं, कि आप को बिजनेस के लिए कितने इंच की आटचकी लेना चाहिए, यानि कौन सी आटचकी लेना चाहिए, तो देखी इतना तो हम जानते हैं, कि हर कोई बैक्ती अगर आई बिजनेस सुरू करता है, तो वह बैक्ती थ्री फेस आटचकी के साथ बिजनेस सुरू करता है, लेकिन अ से कम आटा निकाल के देती है 10-8 चकी, 10-4 चकी आपको एक गंटे में 20 केजी आटा निकाल के देती है, तो ग्राक को आपके पास अधिक से अधिक समय तक खड़ा होना पड़ता है, तभी आपको उसका 20-30 केजी आटा पीश पाएंगे, अगर आप 30-40 केजी आटा यहर ग्राक के बारे में कि क्या 12-4 चकी बिजनिस के लिए ले सकते हैं, तो 12-4 चकी आपको एगंटे में 25 केजी आटा निकाल के देती है, जो सिंगल फिस आटा चकी होती हो, आपको एगंटे में 25 केजी आटा निकाल के देती है, अगर आप 25 केजी आटा निकाल के देती हो, और अगर आप ग्यारा ग्रहा का जैसे की 40 kg आठा पीशते हैं तो 48 kg आठा पीशने में कम से कम आपको समय 1.5 घंटे से लग जाएगा आज के समय में इतना भी समय किसी को नहीं होता है क्यों आपके पास जैसे की 1.5 घंटे खड़ा रहे तो इसलिए आपको 12 चार्ट अचकी भी नहीं ल चाहिए तो आपको पार्ट टू वीडियो जो हम बनाएंगे उस वीडियो में आपको सही जानकाई देखने को मिल जाएगी कि आपको बिजनेस के लिए कौन सी आट अचक की लेना चाहिए तो आप हमारे चैनल पर जाकर वीडियो को देख सकते हैं सेकंड पार्ट आपको इ लाइक से आट चैनल को सब्सक्राइब करें